परिमेय संख्याओं के गुणधर्म प्रॉपर्टीज ऑफ रेशनल नंबर्स। पहला, पूर्ण संख्याएँ और पूर्णांक होल नंबर्स एंड इंटीजर्स। एक बार पुनः संक्षेप में संख्याओं के गुणधर्म पर चर्चा करें। शुरुआत संवृत्तता क्लोजर से करते हैं। दी गई तालिका को पूर्ण कीजिए जो चर्चा के लिए आवश्यक है। इस तालिका में संबंधित उदाहरण भी दें। तालिका का शीर्षक है संख्याएँ, संक्रियाएँ, योग, व्यवकलन, गुणन, भाग। पूर्ण संख्याएँ। किन्हीं दो पूर्ण संख्याओं ए और बी के लिए ए धन बी पूर्ण संख्या है, इसलिए पूर्ण संख्याएँ योग के सापेक्ष संवृत रहती हैं। उदाहरण दें। पूर्ण संख्याएँ व्यवकलन के सापेक्ष संवृत नहीं हैं, क्योंकि पाँच ऋण सात बराबर ऋण दो पूर्ण संख्या नहीं है। पूर्ण संख्याएँ गुणन के सापेक्ष संवृत रहती हैं। उदाहरण दें। पूर्ण संख्याएँ भाग के सापेक्ष संवृत नहीं हैं, क्योंकि पाँच भाग आठ बराबर पाँच बटे आठ पूर्ण संख्या नहीं है। पूर्णांक ऋण छः धन चार बराबर ऋण दो एक पूर्णांक है। पूर्णांक योग के अंतर्गत संवृत है। उदाहरण दें। पूर्णांक के सापेक्ष व्यवकलन संवृत रहती हैं, क्योंकि किन्हीं ए और बी दो पूर्णांकों के लिए ए ऋण बी पूर्णांक है। उदाहरण दें। पाँच गुणित नौ बराबर पैंतालीस, ऋण पाँच गुणित नौ बराबर ऋण पैंतालीस और ऋण पाँच गुणित ऋण नौ बराबर पैंतालीस। सभी पूर्णांक हैं। व्यापक रूप से किन्हीं दो पूर्णांक ए तथा बी के लिए ए गुणित बी एक पूर्णांक है। उदाहरण दें। पूर्णांक के सापेक्ष भाग संवृत नहीं है क्योंकि, उदाहरण दें। दूसरा, परिमेय संख्याएँ संवृत गुणधर्म क्लोजर प्रॉपर्टी। ए योग। मान लीजिए दो परिमेय संख्याएँ दो बटे सात पाँच बटे आठ हैं। दो बटे सात धन पाँच बटे आठ बराबर सोलह धन पैंतीस बटे छप्पन बराबर इक्यावन बटे छप्पन। आप देखेंगे परिणाम इक्यावन बटे छप्पन पुनः परिमेय संख्या प्राप्त होती है। इस गुणधर्म को कुछ और संख्याओं के साथ भी जांचिए। तीन धन पाँच बटे सात, शून्य धन एक बटे दो, सात बटे दो धन दो बटे सात। हम देखते हैं कि दो परिमेय संख्याओं का योग भी एक परिमेय संख्या है। यदि ए बी परिमेय संख्या है तो ए धन बी भी एक परिमेय संख्या होगी। अतः योग के सापेक्ष परिमेय संख्याएँ संवृत रहती हैं। बी व्यवकलन। मान लीजिए दो परिमेय संख्याएँ पाँच बटे नौ और तीन बटे चार हैं तो पाँच बटे नौ ऋण तीन बटे चार बराबर पाँच गुणित चार ऋण तीन गुणित नौ बटे नौ गुणित चार। आप लिख सकते हैं बीस ऋण सत्ताईस बटे छत्तीस। इसे हम लिख सकते हैं ऋण सात बटे छत्तीस। ऋण सात बटे छत्तीस एक परिमेय संख्या है कोष्टक में, क्योंकि ऋण सात छत्तीस पूर्णांक है और छत्तीस शून्यतर है, अतः ऋण सात बटे छत्तीस भी एक परिमेय संख्या है। इसकी जांच दी गई परिमेय संख्याओं के संदर्भ में भी कीजिए। पहला, दो बटे तीन ऋण तीन बटे सात बराबर चौदह ऋण नौ बटे इक्कीस। क्या ये एक परिमेय संख्या है?
दूसरा, अड़तालीस बटे नौ ऋण ग्यारह बटे अठारह बराबर, क्या ये भी एक परिमेय संख्या है? हमने पाया कि किन्हीं दो परिमेय संख्याओं के लिए उनका अंतर भी परिमेय संख्या है, अतः व्यवकलन के सापेक्ष परिमेय संख्याएँ संवृत रहती हैं। किन्हीं दो परिमेय संख्याओं a और b के लिए a ऋण b भी परिमेय संख्या होगी। सी गुणन पहला तीन गुणित एक बटे दो बराबर तीन बटे दो। दूसरा छः बटे पाँच गुणित ऋण ग्यारह बटे दो बराबर ऋण छियासठ बटे दस बराबर ऋण तैंतीस बटे पाँच। तीसरा तीन बटे सात गुणित पाँच बटे दो बराबर। क्या आप कह सकते हैं कि यह भी एक परिमेय संख्या होगी? इसी प्रकार चौथा दो बटे एक गुणित उन्नीस बटे तेरह बराबर, क्या यह भी एक परिमेय संख्या होगी? सभी उदाहरणों में हम देखते हैं कि दो परिमेय संख्याओं का गुणनफल एक परिमेय संख्या होती है। कुछ और परिमेय संख्याओं के युग्मों का गुणा कीजिए, जांच कीजिए कि गुणनफल परिमेय संख्या है या नहीं। क्या आप ऐसे परिमेय संख्या बता सकते हैं जिसका गुणनफल एक परिमेय संख्या नहीं है? अतः हमें पता चलता है कि गुणा के सापेक्ष परिमेय संख्याएं संवृत हैं। किन्हीं दो परिमेय संख्याओं a और b के लिए a गुणित b भी एक परिमेय संख्या होगी। डी भाग दो परिमेय संख्याएं लीजिए, दो बटे तीन और सात बटे आठ, तो दो बटे तीन भागित सात बटे आठ बराबर दो बटे तीन गुणित आठ बटे सात।
बराबर सोलह बटे इक्कीस, जो एक परिमेय संख्या है। इसे कुछ उदाहरणों से जांचिए। पहला, पाँच बटे सात भागित दो बराबर पाँच बटे सात भागित दो बटे एक बराबर पाँच बटे सात गुणित एक बटे दो बराबर पाँच बटे चौदह। दूसरा, ऋण दो बटे तीन भागित छः बटे ग्यारह बराबर, जांचिए और पता कीजिए कि क्या ऋण दो बटे तीन भागित छः बटे ग्यारह भी एक परिमेय संख्या है। तीसरा, तीन भागित सत्रह बटे तेरह बराबर तीन बटे एक भागित सत्रह बटे तेरह। जांचिए कि क्या ये भी परिमेय संख्या है। ऊपर के सभी उदाहरणों में हम देखते हैं कि जब हम दो परिमेय संख्याओं का भाग करते हैं तो हमें परिमेय संख्या ही प्राप्त होती है। अब क्या हम कह सकते हैं कि परिमेय संख्याओं के भाग के लिए संवृत गुण सही है? आइए इनकी जांच करें। शून्य, पाँच परिमेय संख्याएं हैं और पाँच बटे शून्य अपरिभाषित है। अतः परिमेय संख्याओं का समूह Q भाग के सापेक्ष संवृत नहीं है। यदि Q में से हम शून्य निकाल दें तो यह समूह भाग के सापेक्ष संवृत हो जाएगा।
करके देखें। यदि हम पूर्णांकों के समूह से शून्य निकाल दें तो क्या यह भाग के सापेक्ष संवृत है? इसी तरह पूर्ण संख्याओं के समूह के लिए भी जांच कीजिए। तालिका के खाली स्थानों को भरिए। तालिका का शीर्षक है संख्याएं अंतर्गत संवृत हैं। योग, व्यवकलन, गुणन, भाग। प्राकृत संख्या योग के लिए संवृत है, अतः यहाँ हमने लिखा है हाँ। इसी प्रकार पूर्ण संख्याएं भाग के लिए संवृत नहीं है, यहाँ लिखा है नहीं। इसी तरह पूर्णांक संख्याएं व्यवकलन के लिए संवृत है, इसलिए यहाँ लिखा है हाँ। इसी तरह परिमेय संख्याएं गुणन के लिए संवृत हैं, इसलिए यहाँ लिखा है हाँ। इसी प्रकार अपने साथियों की मदद से आप दिए गए खाली स्थानों को भरिए।